दोस्तों नमस्कार। यदि आप बागवानी करना पसंद करते हैं और आप जो है ढेर सारे पुष्प देने वाले पुष्पीय पौधे की खोज में लगे हुए हैं तो यह पौधा आपके लिए सर्वोत्तम साबित होने वाला है। दोस्तों आप देख सकते हैं इस पुष्पीय पौधे में ढेर सारे पुष्प खिले हुए हैं। इसमें इतने अधिक पुष्प खिल रहे हैं कि इसको जो है इस तरह से सहारे की आवश्यकता पड़ गई है। दोस्तों आज इस वीडियो के माध्यम से हम इसके बारे में विस्तृत जानकारी देने वाले हैं। हम बताएँगे कि इस पुष्पीय पौधे को आप बिल्कुल मुफ्त में 100 प्रतिशत सफलता के साथ किस तरह से किस विधि का उपयोग कर ढेर सारे पौधे तैयार कर सकते हैं। साथ ही हम बताएँगे कि इसमें ढेर सारे पुष्प प्राप्त करने के लिए आप कौन-कौन से खाद का प्रयोग कर सकते हैं। साथ ही हम इसमें होने वाले रोग और उनके उपचार के बारे में भी विस्तारपूर्वक बताने वाले हैं। इस पुष्पीय पौधे का नाम है ixora. इसे रुक्मणी पुष्प के नाम से भी जाना जाता है। ixora गुच्छों में खिलने वाला एक बेहतरीन पुष्पीय पौधा है। यह उष्णकटिबंधीय पुष्प है। इसके लिए जो है सूर्य की रोशनी अधिक से अधिक मात्रा में इसको जो है आवश्यकता होती रहती है और आप देख सकते हैं इसमें ढेर सारे पुष्प खिलते रहते हैं। इसकी जितनी अधिक शाखाएँ होती हैं उसमें उतने अधिक पुष्प खिलते रहते हैं। हमारा यह पुष्पीय पौधा अच्छी तरह से विकसित हुआ है। इसमें ढेर सारे पुष्प खिल रहे हैं। यदि हम बात करें कि इसके लिए मिट्टी किस तरह से होनी चाहिए तो इसके लिए भुरभुरी और अच्छी तरह से जल निकासी वाली मिट्टी में यह अच्छे से विकसित होता है। आप जब इसे गमले में लगाते हैं तो मिट्टी पचास प्रतिशत, बीस प्रतिशत मात्रा में रेत, बीस प्रतिशत मात्रा में आप जो है वर्मी कंपोस्ट या अच्छी सड़ी हुई गोबर की खाद का प्रयोग कर सकते हैं। साथ ही आप दस प्रतिशत मात्रा में कोकोपीट का प्रयोग करके इसके लिए उत्तम प्रकार की मिट्टी तैयार कर लें। अब हम ixora के पुष्पी पौधे से नए पौधे तैयार करने की बात करें तो इसे, इसके कटिंग से आप नए नए पौधे आसानी से उगा सकते हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं कि इस तरह से इसकी जो एक वर्ष पुरानी शाखा होती है उसके आप कटिंग ले सकते हैं। इसके जो है पुरानी छोटी-छोटी शाखाएँ जो है आसानी से उग जाती है। आप इसके कटिंग लगाकर नए नए पौधे बिल्कुल आसानी से उगा सकते हैं। इसके कटिंग लगाने का समय वर्षा ऋतु और जो है बसंत ऋतु फरवरी के समय भी आप इसके कटिंग से नए पौधे तैयार कर सकते हैं। ixora से नए पौधे तैयार करने की दूसरी विधि की बात करें तो दूसरी विधि है दाब विधि। इसमें इसकी शाखाएँ इस तरह से जब फैली रहती हैं तो इसकी झुकी हुई शाखाओं को इस तरह से मिट्टी में हम दबा देते हैं। देख सकते हैं कि हमने यहाँ मिट्टी में दबा लिया है और जब हम मिट्टी में दबा लेते हैं तो कुछ दिनों के बाद इसमें इस तरह से जो है जड़ें निकल आती हैं। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैं यहाँ पर उखाड़ कर वो दिखा रहा हूँ कि इसमें जड़ी जो है आ गई है। यहाँ से जब हम कटिंग करके अलग कर लेते हैं तो एक नया पौधा तैयार हो जाता है। आपको हम दिखाने वाले हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर भी हमने इसको मिट्टी में दबा दिया है। यहाँ से जड़ें जो है आपको साफ दिख रही हैं। यहाँ से जब हम cutting करके अलग कर लेते हैं तो एक नया पौधा तैयार हो सकता है। इस तरह से हमने कई सारे शाखाओं को इस तरह से दबा करके नए पौधे तैयार करने का प्रक्रिया हमने जो है चालू कर दिया है। दोस्तों, आप इसी तरह से इसके नए पौधे बिल्कुल आसानी के साथ और 100% सफलता के साथ जो है नए पौधे तैयार कर सकते हैं। दोस्तों, अब हम बात करते हैं इस पुष्पी पौधे में ढेर सारे पुष्प प्राप्त करने के लिए आप क्या-क्या उपाय कर सकते हैं। तो सबसे पहला उपाय है, आप इसकी प्रूनिंग समय समय पर करते रहें। प्रूनिंग करने से इसमें ज़्यादा से ज़्यादा शाखाएं निकलेंगी। और दोस्तों, आप देख सकते हैं प्रत्येक शाखा के इस तरह से शीर्ष भाग में पुष्प खिल रहे हैं और शाखाओं के फिर से कई सारी शाखाएँ इस तरह से निकली हुई हैं और उनमें जो है कलियां बन रही है। इस तरह से प्रत्येक शाखा में पुष्प खिल रहे हैं। तो कहने का तात्पर्य है कि जब हम प्रूनिंग करते हैं तो इसकी शाखाएं बहुत ज़्यादा संख्या में निकलती हैं और इसमें इस तरह से ढेर सारे पुष्प खिलते रहते हैं। इसमें ज़्यादा से ज़्यादा पुष्प आने के लिए दूसरा उपाय है, आप इसमें उचित मात्रा में और समय-समय पर खाद का प्रयोग करें। इसमें आप वर्मी कंपोस्ट खाद का प्रयोग कर सकते हैं। साथ ही आप जो है पत्तियों से बनी हुई पौष्टिक खाद का भी प्रयोग कर सकते हैं। इसमें उचित मात्रा में खाद का प्रयोग करते रहने से इसमें ढेर सारे पुष्प खिलते रहते हैं। और दोस्तों, आप देख ही सकते हैं हमारे इस पुष्प पौधे में ixora में कितने सारे पुष्प खिल रहे हैं। निश्चित रूप से यह बेहतरीन पौधा आप अपनी बगिया में अवश्य लगाइए और इस तरह से ढेर सारे पुष्प प्राप्त करते रहिए। दोस्तों, अब हम बात करते हैं ixora में लगने वाले रोग और उनके उपचार के संबंध में। दोस्तों, ixora में सफ़ेद सफ़ेद जिसे मिली बग कहा जाता है, उसका प्रकोप जो है देखा जाता है। साथ ही इसमें ये जो चींटियां हैं, चींटियां भी इसके जो कलियां हैं उसको चट कर जाती हैं। और ये सारी चींटियां जो होती है वह मिलीबग को एक जगह से दूसरी जगह में फैलाने का भी कार्य करती हैं। इस तरह से ये दोनों का उपचार करना बहुत ही आवश्यक होता है। दोस्तों, इसके लिए आप जो है नीम ऑयल का प्रयोग कर सकते हैं। एक लीटर पानी में आप तीन से पाँच एम एल नीम ऑयल को मिला करके पौधे के ऊपर स्प्रे करते रहिए और सप्ताह में दो से तीन बार इसका प्रयोग करके आप मिलीबग से छुटकारा प्राप्त कर सकते हैं। मिलीबग से मुक्ति मिलने के पश्चात ये जो चींटियां हैं इनका प्रकोप भी शांत हो जाता है। इसके अतिरिक्त हम देखते हैं कि इनकी पत्तियों में स्पाइडर जो है अपना घर बना लेते हैं, मकड़ी जो है अपना जाला बना लेते हैं। तो मकड़ियों से भी छुटकारा प्राप्त करने के लिए हम इसका प्रयोग कर सकते हैं।
इस तरह से हम इसका उपचार समय में कर लेते हैं। तो दोस्तों, आप इसी तरह से इस ixora के पौधे में ढेर सारे पुष्प प्राप्त कर सकते हैं। देखिए, हमारा पौधा जो है बहुत ही हेल्थी है। इसमें बहुत सारी शाखाएँ फैली हुई हैं और इसमें ढेर सारे पुष्प खिल रहे हैं। दोस्तों, यह वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए और दोस्तों के साथ इसे शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। आप हमारे साथ इसी तरह से बने रहिए और आप भी इसी तरह से सुंदर पुष्पी पौधे उगाते रहिए। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, हैप्पी गार्डनिंग।